हाई वरीवन वेलकम टो माई चैनल यह देखिए दो कलर का हमने बाइस के लिए डिजाइन बनाया है करोशिय से आप इसको सैटर, कार्डिगन, कोटी या फ्रॉक में बना सकते हो बहुत ही सुन्दर यह बना है दो कलर में हमने इसको बनाया है आप चाहें तो आप इसमें तीन कलर भी लगा सकते हैं यह देखिए बैक साइड इसकी यह है और यह इसकी फ्रेंट साइड है तो सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर देए उसके बाद में आप डेखिये कंवेंट करके बताएए कि आपको इस डेखियां कैसा लगा है आप इस डेखियां को क Second की सब्सक्राइब या नहीं किया है वह में सकते हैं जिसमें मैं सलाई और करोशे की दीजाइन बताती हो और अगर आपने कोई और डिजाइन पूछना है तो आप मुझे Instagram पर मेरी ID पर डिजाइन भीज सकते हो तो मैं पूरी कोशिस करूँगी कि आपके लिए वो डिजाइन बनाओ और आप मेरा Facebook पेज भी लाइक करें वहाँ पर भी मैंने काफी अच्छे डिजाइन डाले हुए हैं और काफी लोग मुझे वहाँ पर डिजाइन भीज रहे हैं ये डिजाइन भी किसी की request थी कि मैं ये एक baby boy के लिए आप डिजाइन बताईए तो हमने इसको बताया है बहुती सुन्दर ये डिजाइन है आप इसको पर रहले बच्चे का रखना है तो अब हम यहाँ पर तीन चैन इसकीप करेंगे और एक चौती चैन के अंदर हमने एक डबल करोशया बनाना है ये देखे kangot ये रो हमने डबल करोशया की बनानी है हर एक चैन के अंदर डालते हुए हमने इस रो को complete करना है ये रो हमारी complete हो गई है अब हमने दूसरी रो बनानी है और इसमें हम सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन चैन ली है तीन चैन की बाद में इसके अंदर हमने करोशे डालना है और डबल करोशे में यहाँ पर बनाएंगे तो यह हमारे पास में दो डबल करोशे हो गया है तीन और एक चार फिर एक चैन बनाएंगे और एक चैन हमने यहाँ पर इसकिप करनी है दूसरी चैन के अंदर करोशे डालना है और अब हम यहाँ पर साथ डबल करोशे हमने यहाँ पर बनाना है देखे दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, फिर हमने यहां पर एक चैन बनानी है और एक चैन बनानी है, और फिर साथ डबल करोश्या फिर बनाना है एक, दो, तीन, फिर चार डबल करोश्या हमने लाश्ट में बनाने है देखे, फिर हम यहां पर चैन बनाएंगे और चैन बनानी के बाद में दूसरा धागा हमने यहां पर लगा लेना है अब देखे, एक चैन हमारे पास में यह हो गई है जो हमने चैन बनाई है और एक डबल करोश्या हम यह बनाएंगे यहां पर एक दो और एक चैन हमारे पास में है तीन एक हम यहां पर बनाएंगे चार चार चैन बनानी के बाद में हमने यहां पर दस चैन बनानी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस चैन हमने यहां पर बनाई है अब देखिए पहली चैन को हमने यहां पर इसकिप करना है और दूसरी चैन के अंदर हमने एक स्लिप नौट बनानी है एक दो तीन ऐसे करके हमने हर एक चैन के अंदर क्रोशिय से स्टिच उठा उठा कर यहां पर हमने स्लिप नौट बनाना है यहां पर हमने 10 चैन बनाई है दस चैन के नौट बनाई है नौट तो यहां पर हमने 10 चैन के नौट बनाई है 10 चैन में से हमने 1 चैन skip की है 9 चैन में हमने slip knot लगाई है अब आप देखिए जो हमारे पास में design है तो यहाँ पर हमने एक ये वाला और एक ये वाला 2 डबल करोशे छोड़कर यहाँ से हम इसमे इसको हमने इधर लाना है देखिए इसके अंदर करोशे डालेंगे और इसको हमने ऐसे लेके यहाँ पर सिलिप नोट से बंद करना है फिर हम इस चैन को हमने छोड़ना है यहाँ पर इसकिप करेंगे और इसके अंदर हमने करोशे डालकर और 60 डबल करोशे हम यहाँ पर बनाएंगे यहां से और यहां तक हमने साथ डवल करुश्य बनाना है एक दो तीन चार पात छे साथ अब हमने यहां पर फिर से दस चैन बनानी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एक चैन हमने यहां पर इसकी पड़नी है और नौ स स्लिप नौट हमने यहां पर लगानी है एक दो इसको हमने पूरा बना लिया है अब हम यहां पर फिर से दो चैन हमने छोडनी है यह देखिए दो चैन के अंदर से हमने करोशय डालना है और इसको हम यहां से इस साइड ले आते हैं इसको उपर लाएंगे इसके इंदर करोशय डालकर और स्लिप नौट से हमने इसको बंद करना है अब यहां पर फिर से हमने साथ डबल करोशय बनाना है साथ डबल करोशय में यहां पर बना दिया है एक दो तीन जार पांच छे साथ फिर दस चैन हम यहां पर बनाएंगे एक दो तीन जार पांच छे साथ आठ नौ दस एक चैन स्किप करनी है इसके अंदर डालकर स्लिप नौट हमने यहां पर लगाने है करो छोच कर दो तीन जार फांचे है उना है एक दो दो नी तीन एक दो एक दो तीन चार एक दो तीन चार एक चैन बनाएंगे इसको इसको इसकीप करना है एक दो तीन चार पांच छै साथ एक दो तीन चार पांच चैन बनाएंगे और एक चैन यहाँ पर इसकीप करनी है अंदर डालेंगे और साथ डवल कुरोश्या फिर बनाएंगे एक साथ डवल कुरोश्या यहाँ पर बनाया है एक दो तीन चार पांच चैन बनाएंगे और एक चैन हमने जो यहाँ पर इसकीप किया है उसको छोड़ना है और इसके अंदर चार डवल कुरोश्या हम और बना लेते हैं एक दो तीन चार एक एक चैन बनाएंगे इसको अमने यह पर छोड़ देना है और इस अली चैन के इंदर से एक दो तीन चार पर यहां पर हमने बीस चैन बनानी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेहरा चौदा पंदरा सोला सत्रह अठारा उननिस वीस इस चैन को skip करेंगे, इसके अंदर कर रुशे डालकर slip knots से इसको हम बनाएंगे ये चैन बन गई है, अब ये देखिए यहाँ पर double knot अमने इसमें लगानी है फिर हमने यहाँ पर 60 double knot बनाना है एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, पांच, चार, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, डबल करोशे बनाया है 20 चान बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेहरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, निस, बीस इसको पूरा यहां से यहां तक बनाना है यह बन गई है हमारी डोरी, इसके बाद हमने इसके अंदर इसको डालना है दो बार हमने इसमे नोट लगानी है देखे बहुत सिंबल डिजाइन है आप इसको जरूर बनाईए और इस बार भी हमने इसमें गांट लगा दी है और अब हमने ऐसे ही करके इसको कंप्लीट करना है तीन हमारे पास में डबल करोश्या बन गए है चार हो गए तीन चैन बनाएंगे और इसके बाद हमने इसको घुमा लेना है और चार डबल करोश्या हम यहाँ पर बनाएंगे देखिए दो तीन एक हम यहाँ पर लेंगे चार एक चैन बनाएंगे और यह चैन हमने यहाँ पर स्किप करनी है फिर हमने 60 डबल करोश्या यहाँ पर बनाना है यह देखिए हमारे डिजाइन बनकर तयार है बहुत सुन्दर डिजाइन यह लगा है आप इसको जरूर बनाएंगे दो कलर में यह तीन कलर में आप इसको बना सकते हो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई थैंक यू